हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल Krishandev kumar में। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो होने वाला है, इस वीडियो में हम लोग जो है सो आ, आपको हम फार्मूला जो है सो रिवीजन करवाने वाले हैं। एकदम स्पीडली चैप्टर वाइज फार्मूला आपको यहाँ पे हम करवाएंगे। और हम जो जितना भी चैप्टर है, मान लीजिए कि पंद्रह चैप्टर आपके बुक में है तो पंद्रह दिन लग जाएगा। तो कुल मिला के वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, पाँच से सात मिनट का वीडियो होगा और मैक्सिमम आपका दस मिनट तक जाएगा, ठीक है। हाँ, क्योंकि कुछ कुछ चैप्टर ऐसा भी है जो थोड़ा लंबा खींच ले, क्योंकि ज़्यादा फार्मूला होगा। यहाँ पे चार ही फार्मूला है तो थोड़ा कम ही टाइम लगेगा। और ये जो फार्मूला एक बार अच्छे से आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा चैप्टर वाइज, तो आप लोग को थोड़ा जो है सो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और फार्मूला यहाँ पे आप लोग को प्रयास करना है कि याद करते जाना है, ठीक है। इसको बार बार आपको एक जगह पे एक स्पेशल कॉपी आपको तैयार करना है और अच्छे से फार्मूला को लिखना है, ताकि आप लोग को उस फार्मूला को बार बार जैसे ही आप लोग देखिएगा, अलग से कॉपी रहेगा, पढ़िएगा तो आप लोग को याद आ जाएगा और फिर आपको वो जो है सो एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा उससे हेल्प आपका होगा, ठीक है। क्योंकि बिना फार्मूला का आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाइएगा। बहुत सारे फार्मूला टेंथ क्लास में ऐसे हैं जो आपको याद रखने ही रखने हैं। सारे फार्मूला अगर आपको याद नहीं है, चाहे फिर आपका ट्रिगो का, चाहे आपका यहाँ पे जैसे निर्देशांक ज्यामिति है, तो इसमें भी कुछ फार्मूला है, जैसे कि दूरी सूत्र है, विभाजन सूत्र है, मध्य, मध्य बिंदु का जो फार्मूला है ये, इसके बाद में त्रिभुज का एरिया निकालने के लिए जो सूत्र है वो, ये सबको आपको याद रखना है। निर्देशांक ज्यामिति चैप्टर नंबर सेवन आज हम लोग कवर कर रहे हैं पूरा, ठीक है। ये जो है स्पेशल है किसके लिए, जैक बोर्ड जो मैट्रिक एग्जाम देने वाले हैं, क्लास टेंथ का एग्जाम जो दो हज़ार तेईस आगामी जो परीक्षा है उनके लिए अभी मॉडल सेट बहुत ही जल्द आने वाला है। तो मॉडल सेट आने से पहले हमने सोचा कि आपको कुछ ऐसा जो है सो हम यहाँ पे उससे पहले ऐसा कंटेंट दे दें जो आपके काम का हो, और उसके बाद जैसे ही मॉडल सेट आता है तो हम उस मॉडल सेट के अकॉर्डिंग चार से पाँच ऐसे मॉडल सेट आपको हम प्रोवाइड करने वाले हैं इसी चैनल के माध्यम से, जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि हमने बहुत सारे लगभग चार से पाँच साल से हम इस टॉपिक पे वीडियो हम बना रहे हैं। बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे जैक बोर्ड से संबंधित, चाहे साइंस का हो चाहे आपका एसएसटी का हो। अभी हम मॉडल सेट लेके आ रहे हैं इस वर्ष में, और वो जो मॉडल सेट होगा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा। उससे पहले ये जो फार्मूला वाला जो रिवीजन वाला जो ये आपका वीडियो है, पंद्रह वीडियो, ये बहुत ही ज़्यादा आपके काम का होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग देखते हैं पहला जो फार्मूला है दूरी सूत्र। जैसे कि दो पॉइंट आपका दिया हुआ है, आपने पहले पढ़ा हुआ होगा तो एक बार रिवीजन आप लोग यहाँ पे कर लीजिए। जैसे एक पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट आपका बी है। यहाँ पे आप लोग देखिए कि इसका आपका कोऑर्डिनेट दिया हुआ रहेगा X one comma Y one, इसका कोऑर्डिनेट दिया रहेगा X two comma Y two यहाँ पे दिया हुआ रहेगा। अब इसके बीच में कहेगा कि ए से बी के बीच के दूरी निकालना है, तो इसके लिए एक फार्मूला होता है, तो आप लोग उस फार्मूला को नोट कर लीजिए। इसी फार्मूला को हम लोग कहते हैं दूरी सूत्र। इसका डेरिवेशन वगैरह यहाँ पे आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा हुआ होगा। यहाँ पे सिर्फ आपको फार्मूला को लिखना है और इसको अब याद करने का ही टाइम बचा हुआ है बस। इसमें हम लोग क्या करते हैं, X two minus X one, ध्यान से देखिए, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, यही है आपका दूरी दूरी सूत्र, यानी कि इसको हम लोग डिस्टेंस फार्मूला भी कहते हैं। तो नंबर वन फार्मूला आपका यही हो गया दूरी सूत्र। अब ध्यान से देखिएगा दूसरा वाला जो सूत्र है विभाजन सूत्र। आ, कोई लाइन दिया हुआ रहेगा आपका, और लाइन आ, इसी लाइन को हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। पहला वाला आप लोग समझ गए, पहला फार्मूला यहाँ पे ए और बी के बीच में दूरी को बताता है, डिस्टेंस, ए से बी के बीच में कितना डिस्टेंस है उसको बताता है। अब दूसरा में आपका यहाँ पे बीच में कोई पॉइंट ले लेगा, सपोज यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया पी, इसका कोऑर्डिनेट निकालने के लिए आपको कहेगा इसका कुछ अनुपात में बांटेगा, तो इसको हम मान लेते हैं एम और इसको मान लेते हैं एन, कि एम रेशियो एन में बांट रहा है, ठीक है। तो इसके लिए विभाजन सूत्र होता है, तो विभाजन सूत्र आप लोग नोट कीजिए। विभाजन सूत्र ये जो पी का कोऑर्डिनेट निकालना है आपको, इसके लिए फॉर्मूला होता है, इसको आप लोग नोट कीजिएगा। ये फॉर्मूला आपका होता है एम एक्स टू, नोट कीजिएगा, M X two plus N X one upon M plus N, M X two plus N X one upon M plus N, ये आपका हो गया। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है M Y two plus N Y one upon M plus N, ये वाला होता है। तो देखिए यही फार्मूला होता है, यही आपका जो है सो आपका विभाजन सूत्र है। और यहाँ पे जो तीसरा वाला फार्मूला है बिल्कुल इसी से मिलता जुलता ही हुआ ही है। यहाँ पे बस है ना कि ये एम रेशियो एन में बांट रहा है, मतलब कि बराबर बराबर नहीं है। और जब एकदम बीच से बांटे, मतलब दो जैसे बिंदु दिया हुआ है उसके एकदम बीच का बिंदु मिड पॉइंट निकालना है, मध्य बिंदु निकालना है, तो उसके लिए एक फार्मूला होता है मध्य बिंदु सूत्र, उसको भी आप लोग यहाँ पे नोट कर लीजिए, ठीक है। देखिए लिख देते हैं तीसरा नंबर मध्य बिंदु का जो सूत्र है, इसका हम बना देते हैं। देखिए चलिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा समझिएगा, ये पॉइंट आपका ए है और ए पॉइंट बी है, इसका coordinate X one Y one है सेम उसी की तरह से, और यहाँ एक्स टू वाई टू है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एकदम बीच में पॉइंट कोई पी है, इसको वन रेशियो वन में बांट रहा है, मतलब यहाँ से यहाँ का दूरी और यहाँ से यहाँ का दूरी समान है, ए पी बराबर हम यहाँ पे पी बी भी कर सकते हैं। ये चीज़ है, बीच से काट रहा है, मतलब एकदम बीच से जो है सो वो पॉइंट बीच में स्थित है, मिड पॉइंट है। तो इसके लिए फॉर्मूला आपको लिखना है, इस यहाँ पे जो पी पॉइंट है उसको निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे X one plus X two, और नीचे में हम लोग क्या करते हैं, नीचे में हम लोग करते हैं टू। इसी तरह से यहाँ पे हम लोग करते हैं y one plus y two बटा में टू। तो ये तीसरा वाला हो गया। तो ये तीन फार्मूला आपको हमने लिखवा दिया है, x one plus x two बटा टू और y one plus y two बटा टू। तो और ये हो गया आपका मिड पॉइंट है। तो यहाँ पे एम और एन वन वन हो गया है, बस यही है एक्स टू एक्स वन। तो इसको हम सही करके एक्स वन एक्स टू लिख दिए, कोई अंतर नहीं है। सेम यहाँ भी देखिए M Y two plus N Y one है, तो यहाँ पे एम और एन दोनों वन और वन हो गया है, तो y one plus y two और फिर यहाँ पे बटा में टू, क्योंकि दो भाग में बांट रहा है तो बटा में टू, ठीक है। और यहाँ पे जो रेशियो रहता है वो रेशियो यहाँ पे लिखा जाता है। तो बस ये थोड़ा सा अंतर है यहाँ पे। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आया होगा ये तीनों फार्मूला। इसके बाद में एक फार्मूला और है त्रिभुज का सूत्र, उसको भी हम लिख देते हैं। इसको आपको थोड़ा अच्छे से याद करना है। त्रिभुज का जो यहाँ पे सूत्र होता है उसको थोड़ा सा आपको अच्छे से लर्न करना है, क्योंकि ये सारे फार्मूला आपको याद हो जाएंगे, ज़्यादा इसमें कन्फ्यूजन नहीं है। लेकिन त्रिभुज त्रिभुज वाला जो फार्मूला है, जो एरिया निकालने वाला, वो थोड़ा सा आपको जो है सो अच्छे से लर्न होना चाहिए, नहीं तो आप एग्जाम में थोड़ा सा गलती कर देंगे। तो उसको बार बार आठ से दस बार उसको लिखिए कॉपी में, बार बार उसको प्रैक्टिस कीजिए याद करके, तब आपको होगा, ठीक है। पहली बार में थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है इस फार्मूले में। चलिए हम लिख देते हैं यहाँ पे चौथा नंबर जो फार्मूला है इसको, त्रिभुज का जो एरिया है, त्रिभुज का एरिया का क्या होता है फार्मूला, ये होता है आपका वन अपॉइंट टू। इसके बाद में आपको ब्रैकेट में जाना है, सारा कुछ आपका ब्रैकेट में रहेगा। यहाँ पे होता है एक्स वन, यहाँ पे होता है वाई टू माइनस कितना होता है, वाई टू माइनस होता है वाई थ्री, ठीक है, y two minus y three होता है। इसके बाद में फिर क्या होता है, फिर आपका यहाँ पे एक्स टू होता है, यहाँ पे आपका वाई थ्री माइनस होता है वाई वन, ठीक है। इसके बाद में अगला यहाँ पे लिखना है आपको एक्स थ्री। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे वाई वन माइनस क्या होता है, वाई टू होता है। फिर आपका इसको बंद कर देना होता है। तो ध्यान से देखिए फार्मूला क्या है, x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ है वन टू थ्री, यहाँ पे टू के बाद थ्री फिर वन, फिर यहाँ पे थ्री है, थ्री के बाद में क्या होता है वन फिर टू। तो इस तरह से आपको चेक कर लेना है कि आपका जो है सो फार्मूला सही है या फिर सही नहीं है। तो ये है आपका त्रिभुज का एरिया आपका कुछ इस प्रकार से, जैसे कि फिगर भी एक बार समझ लीजिए, फिगर आप लोग जैसे त्रिभुज दिया हुआ रहेगा, कुछ इस तरह से दिया हुआ रहेगा, एक पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट बी है और तीसरा पॉइंट सी है। तो ए का कोऑर्डिनेट आपको यहाँ पे मान लो कुछ दिया हुआ है, जैसे मान लेते हैं कि टू कॉमा थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ रहेगा फोर कॉमा सिक्स और यहाँ पे दिया हुआ रहेगा सेवन कॉमा नाइन। तो इसको आपको कैसे मानना है, इसको मानना है आपको एक्स वन वाई वन, इसको मानना है आपको एक्स टू वाई टू और इसको मानना है x three x three comma y three, ठीक है। तो इस तरह से आपको मान लेना है और उसके बाद में इस इक्वेशन में आपको सारे वैल्यूज को पुट कर देना है। पुट करने के बाद में उसको सॉल्व करना है और फिर आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था निर्देशांक ज्यामिति का सारे फार्मूला एक साथ में, आपका बिल्कुल अच्छे से रिवीजन हो गया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को लाइक करना है। चलिए हम लोग मिलेंगे फिर से आ, किसी और चैप्टर का फार्मूला लेकर के हम फिर से आएंगे कल। तब तक के लिए सभी दोस्तों को बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।